Hello everyone, welcome to my channel. आज हम देखेंगे designer umbrella dress cutting and stitching, वो भी पुरानी साड़ी में। नहीं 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 नहीं, ज़्यादा पुरानी नहीं होनी चाहिए, सिर्फ एक या दो बार साड़ी पहनी है, उसके बाद मन नहीं किया पहनने का। तो देखिए इसकी हम बनाएंगे डिजाइनर frock. तो इसकी आज हम स्टिचिंग और कटिंग करेंगे बहुत सिंपल तरीके से। तो आप देख सकते हैं, देखिए पाँच मीटर की ये साड़ी है और ये पाँच मीटर पूरा फैब्रिक लग जाएगा, उसमें अस्तर चाहिए दो मीटर अलग से। तो चलिए कटिंग करना शुरू करते हैं। ये देखिए सबसे पहले पल्ला देखेंगे, देखिए, और पल्ले से काटेंगे हम। पल्ले में कटिंग करेंगे चोली की, जो कि होता है एक मीटर का पल्ला होता है। इसमें चोली कटिंग करेंगे और बाकी जो फैब्रिक है उसकी कटिंग करेंगे सल वो frock की घेर की। तो चलिए कटिंग करना शुरू करते हैं। सबसे पहले देखिए चार फोल्ड में इस तरीके से देखिए फोल्ड कर लेंगे पल्ला नॉर्मली, क्योंकि साड़ी का अर्ज है जो ज़्यादा होता है और जो फालतू कपड़ा है जो मतलब टेढ़ा मेढ़ा उसको कट कर देंगे। अब देखिए चौदह इंच तैयार चोली चाहिए हमें, ये देखिए उसमें डेढ़ इंच प्लस कर लेंगे तो हो जाएगा साढ़े पंद्रह। तो आप भी साढ़े पंद्रह ही चोली रखें, ज़्यादा बड़ी चोली अच्छी नहीं लगती है, लुक अच्छा नहीं आता है। तो ये देखिए तीरा रखेंगे छः इंच। सिंपली मैं आपको बताती हूँ अच्छे से अच्छा तरीका, सिंपल तरीका। और छः ही रखेंगे आर्मोल। और इस तरीके से देखिए ड्राइंग कर देंगे, निशान लगा देंगे और डेढ़ इंच पर मार्किंग करेंगे जो कि आर्मोल की गोलाई है, क्योंकि स्लिप कट frock बनाएंगे तो डेढ़ इंच सही है। नौ इंच फिटिंग लगाएंगे, फिटिंग पर निशान लगाएंगे चेस्ट पर और नौ इंच नीचे लगा देंगे कमर पर। सिंपली देखिए सीधा मार्क हो गया, दो दो इंच मार्जिन के लिए। अब यहाँ से इंची टेप रखेंगे, चार इंच पर मार्किंग करेंगे प्लेट के लिए। ऊपर से इस तरीके से इंची टेप रखना है, दस इंच पर मार्किंग करनी है प्लेट के लिए। इस तरीके से मार्किंग कर देंगे, एक एक इंच दोनों साइड मार्किंग करते हुए इस तरीके से देखिए प्लेट पर निशान लगा देंगे। तो चोली की ड्राइंग हो गई है, निशान लग गए हैं। सिंपली इसको कटिंग कर देंगे। ये देखिए कपड़ा इक्वली कर देते, बराबरी कट कर दिया है हमने। अब कटिंग करेंगे, आर्मोल कट करेंगे। देखिए बहुत सिंपल तरीका है और आपकी frock बन के तैयार होगी एकदम डिजाइनर तरीके से, डिजाइनर frock बन के तैयार होगी। कट कर देंगे, कट लगा देंगे प्लेट पर और फिटिंग पर। ये ये देखिए अब इसको तय बना के रखना है, ना कि ऐसे फेंकना है। ये देखिए। अब चलिए जो कपड़ा बचा है, जितना फैब्रिक है, पाँच मीटर कपड़ा में था, पाँच मीटर कपड़ा था, जितना जित, अब जो जो जितना फैब्रिक बचा है सिंपली उसके चार फोल्ड कर लेंगे हम। देखिए इस तरीके से, ये देखिए तो चार फोल्ड हो गए हैं। इसको अच्छे से इस तरीके से बिछा देंगे। ये देखिए जगह भी ज़्यादा चाहिए होती है frock कट करने के लिए। चादर बिछाकर उस पर हम कटिंग कर रहे हैं। सलवटें हटा देंगे देखिए इस तरीके से, ये देखिए। अब जितनी आपकी फुल लंबाई है कंधे से लेकर पैर तक, उसमें से आप चौदह इंच माइनस कर देंगे पूरी लंबाई में से, और चौदह इंच माइनस करने के बाद सात इंच फिर प्लस कर देंगे उसमें। अभी हम आपको समझाते हैं सात इंच हम प्लस क्यों कर रहे हैं। अब देखिए इस तरीके से लंबाई लेंगे, जो सात, ये देखिए जितनी लंबाई है, अब सात इंच पर मार्किंग करेंगे। ए ये देखिए सात इंच हमने इसलिए प्लस किया था चौदह इंच घटाने के बाद, क्योंकि सात इंच कपड़ा कट हो जाएगा यहाँ से कमर के लिए। तो सिंपली आपको मेजरमेंट आ गया समझ में। हम इकतालीस इंच पर मार्किंग कर रहे हैं घेरे की। एक बार आपको फिर बता देती हूँ, जितनी आपकी लंबाई हो फुल कांधे से लेके पैर तक, उसमें से चौदह इंच हटा देना है सर्कल काटने के लिए मेजरमेंट। चौदह इंच घटाने के बाद उसमें सात इंच फिर प्लस करना है और फिर इस तरीके से मार्किंग करनी है। जो सात इंच हमने ऊपर मार्किंग की थी वो कट करके हट जाएगा कपड़ा। और इस तरीके से मार्क कर लेंगे देखिए सर्कल पर। और जो इतना सा जो ये बचा देखिए यहाँ पर हम लगा लेंगे जॉइंट, इतना कपड़ा कम पड़ रहा है। हमारी frock की लंबाई कुछ ज़्यादा है तो इसलिए हमें जॉइंट लगाना पड़ेगा, पर आपको जॉइंट लगाना नहीं पड़ेगा अगर आपकी लंबाई कम हुई तो frock की। और ये देखिए सर्कल कट के तैयार हो गया, इसमें कोई कली नहीं, कोई जॉइंट नहीं है, कुछ नहीं है। और उसको भी कट कर देंगे। देखिए हमने सात इंच इसलिए कट कर रहे हैं कमर में क्योंकि हम डालेंगे प्लेट। अगर आपको प्लेट नहीं चाहिए तो आप सिंपली साढ़े चार पर या पाँच इंच पर कटिंग करें कमर की। इस तरीके से देखिए फाइनल लुक आएगा। ये ये देखिए हम नीचे से हमें इकसार भी करना है क्योंकि कपड़ा कितना भी बराबर कट कर लो टेढ़ा हो ही जाता है। तरीके से इकसार पकड़ते हुए देखिए, ये देखिए इस तरीके से, इस तरीके से रख लेंगे, ये देखिए। और ये देखिए कितना टेढ़ा कपड़ा कटा है, इसको हम कट करके हटा देंगे। देखिए इस तरीके से डिजाइनर ड्रेस जो होती हैं वो इस तरीके से कट की जाती हैं, अच्छे से इकसार किया जाता है जो सर्कल होता है उसको बराबर करते हुए, फिर कितना अच्छा लुक आता है ना। हम्म। देखिए इस तरीके से कट करके हटा देंगे। फिर बाद में भी और कट करके अच्छे से इकसार कर लेंगे जब frock पर पीको की जाएगी। अब अंदर के लिए देखिए, अंदर के लिए भी अस्तर के लिए चाहिए।
जैसे frock है, frock के अंदर के लिए एक पार्ट चाहिए होता है अस्तर लगाने के लिए, फिर अच्छा लुक आता है ना इससे। तो उसके लिए देखिए हमारे हमारे पास फालतू कपड़ा पड़ा था, हम इसी का अंदर के लिए एक सर्कल काट लेंगे, हाफ सर्कल। आप चाहें तो मैचिंग का लगा सकते हैं। इसमें देखिए हम पहले दो फोल्ड करेंगे, ये देखिए इस तरीके से। इसमें हमें फुल सर्कल नहीं चाहिए, इसमें हम हाफ सर्कल कट करेंगे। ये देखिए इस तरीके से, इस तरीके से फोल्ड करेंगे। इसमें हमने जितनी frock की लंबाई ली है उससे थोड़ा कम लंबाई लेंगे, क्योंकि ये अंदर के लिए। देखिए इसके भी चार सर्कल हो गए इस, इस तरीके से फोल्ड करते हुए। टेप लेंगे। सबसे पहले करेंगे चौदह इंच पर मार्किंग, क्योंकि हमने वो कमर पर मार्किंग की थी सात इंच पर, सात हज़ार चौदह। इसके दो सर्कल हैं, इसके चार सर्कल थे। तरीके से लंबाई ले लेंगे। उसकी हमने ली थी इकतालीस लंबाई, इसकी हम कम लेंगे, पाँच या छः इंच कम लेंगे। इस तरीके से अंदर का सर्कल भी कट कर लेंगे frock के, उसको भी कट कर देंगे। ये देखिए, और ये देखिए इसका ऐसा लुक आएगा अंदर, ये अंदर के लिए अस्तर है frock के सर्कल के लिए। और ये फाइनल लुक है, ये देखिए। आप करेंगे frock की stitching. तो चलिए जल्दी से stitching करना शुरू करते हैं बिना समय बर्बाद किए। तो चोली का फ्रंट नेक के लिए साढ़े चार इंच पर मार्किंग करेंगे और चौड़ाई लेंगे साढ़े तीन, नीचे साढ़े तीन और ऊपर तीन। और देखिए इस तरीके से गोलाई दे देंगे, इसको कर देंगे कट। ये बना रहे हैं हम गले पट्टी वाले, बुकरम वाले गले नहीं बना रहे हैं हम। पट्टी वाले भी गले आप बनाकर देखें, बहुत अच्छी फिनिशिंग आती है। बस पट्टी लगाने का सही तरीका आना चाहिए। बैक नेक के लिए साढ़े तीन इंच पर मार्किंग करेंगे लंबाई और चौड़ाई वही जो फ्रंट नेक के लिए कटिंग की थी। ये देखिए इस तरीके से इसकी भी मार्किंग कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से इसको भी कट कर देते हैं। तो दोनों कट कर कर लेंगे। देखिए दोनों गले कट कर लेंगे, एक एक करके, एक साथ नहीं कट करने हैं। पट्टी कट करेंगे। देखिए पट्टी लगाने के लिए तिरछी पट्टी कट करनी है, वो तो आपको पता ही है। देखिए तिरछी पर्ची तिरछी पट्टी कैसे कट की जाती है। ये देखिए पट्टी कट हो चुकी है। पट्टी ज़्यादा कट करें क्योंकि आर्मूल पर भी चाहिए और नेक नेक पर भी पट्टी लगानी है। पट्टी लगाने का चलिए एक, एक बार तरीका देख लीजिए आप। देखिए और देखिए एक पैर की सिलाई देते हुए आराम से बिना खींचे, ये देखिए इस तरीके से पट्टी लग गई है।
अब इसको फोल्ड कर लेते हैं और इसी तरीके से सेम इसी तरीके से बैक नेक आर्मूल पर भी इसी तरीके से पट्टी लगानी है। पट्टी लग चुकी है। अब फोल्ड कर लेते हैं प्लेट। देखिए इस तरीके से, देखिए, और सेम इसी तरीके से आगे पीछे के दोनों पार्ट तैयार कर लेंगे। अब जॉइंट करते हैं, देखिए मुड्डे, देखिए इस तरीके से, देखिए एक पट्टी हमने फोल्ड कर ली थी गले की और एक पट्टी फोल्ड नहीं की थी। और देखिए इस तरीके से मुड्डे जॉइंट करने हैं, ये देखिए इस तरीके से कितना अच्छा फिनिशिंग आई है। तो गला बन के तैयार है। और ये देखिए अब मुड्डे तैयार हो गए हैं। अब चोली के आर्मूल पर पट्टी लगाते हैं। ये ये देखिए मुड्डे को इस तरीके से जॉइंट करने के बाद फिर आर्मूल भी तैयार कर लेंगे। सेम जैसे गले पे पट्टी लगाई थी वैसे ही आर्मूल पर भी पट्टी लगानी है। और ये देखिए बिल्कुल किनारे पे सिलाई चलानी है जो पट्टी है उस पर। देखिए ना कितनी अच्छी फिनिशिंग आई है ना। अब फिटिंग लगा देते हैं चोली में, जितनी आपको फिटिंग हो आपको चाहिए होती है आप उतनी फिटिंग पर स्टिच कर लें। और एक पैर की और सिलाई देते हुए दो सिलाई लगा देते हैं। ये देखिए चोली बन के तैयार हो गई है। अब लेते हैं सर्कल, तो सर्कल को दोनों साइड से जॉइंट कर लेंगे। ये देखिए सिर्फ उसमें दो ही जॉइंट है ना सर्कल में, इस तरीके से दोनों साइड जॉइंट करते हुए सर्कल को देखिए दोनों साइड के जॉइंट कर लिए हमने सर्कल। अब चोली रखते हुए देखिए जो सर्कल की कमर है उसमें देखिए इस तरीके से जो फालतू कपड़ा जो बचा है हम जो प्लेट डालेंगे बीच में उतने बीच में प्लेट डाल लेनी है। और जितनी आपकी कमर है उतना मेजरमेंट रखते हुए देखिए कमर तैयार कर लेनी है सर्कल की। और देखिए जो जो हमने दूसरा सर्कल कट किया था उसमें प्लेट डाल लेंगे और दोनों को इस तरीके से देखिए जॉइंट कर लेंगे। आइए देखिए इस तरीके से अगर आप अपनी frock बनाकर तैयार करेंगे तो बहुत अच्छा लुक आता है। वो घूमती है ना तो बहुत अच्छे से घूमती है। अब देखिए इसको उल्टा कर लेंगे, चोली लेंगे, चोली को सीधा करेंगे और जो सर्कल है उनको उल्टा कर लेंगे और इस तरीके से डालते हुए अंदर देखिए इस तरीके से, ये देखिए ये देखिए इस तरीके से मिलाते हुए देखिए चोली और जो सर्कल है उनको बराबर होना चाहिए दोनों का घेरा, और इस तरीके से जॉइंट कर देंगे। ये चोली लगाने का बेस्ट तरीका है। वैसे तो हम सिंपली वैसे भी लगा सकते हैं, वो तरीका अच्छा नहीं होता है, उसमें अच्छे से सर्कल घूमता नहीं है, फिटिंग अच्छी नहीं आती है, बात ये सारी। और इस तरीके से देखिए फाइनली frock बन के तैयार हो जाएगी। और नीचे frock में आप पीको कराएं, सिलाई लगाने से इतनी अच्छी फिनिशिंग मतलब किनारी नहीं बनती है। और देखिए ये आपको फ्रंट ओपन करके दिखा देते हैं। ये देखिए इस तरीके से फाइनल लुक आएगा।